Hi friends, welcome back to my channel. उम्मीद करता हूँ कि आप सब बढ़िया होंगे। तो हमेशा की तरह फिर से मैं एक यूनिक सी प्रोडक्ट आपके लिए ले आया हूँ, जिसका नाम है पोर्टेबल कार टाइप स्टोव। इस वीडियो में हम इस प्रोडक्ट की रिव्यू करेंगे, इसकी Unboxing करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये प्रोडक्ट आउटडोर इस्तेमाल के लिए बनाया गया है। अगर आप पिकनिक पर जा रहे हैं या कहीं hiking या आउटडोर पर जा रहे हैं तो ऐसी सिचुएशन में अगर आपको चाय बनाना है या आपको पानी गर्म करना है या कोई चीज़ को हीट करना है तो वहाँ पर ये बहुत ही काम का प्रोडक्ट साबित होता है। इसका जो वज़न है तकरीबन 400 ग्राम का है और इसका जो साइज़ है वो तकरीबन 11 बाई 11 सेंटीमीटर होता है और इसकी जो हाइट है तकरीबन 10 सेंटीमीटर की होती है। दोस्तों, आपको बता दूं कि ये जो प्रोडक्ट है ये butane gas पर चलता है। butane gas की कैंस आपको मार्केट में इजीली मिल जाएंगी। दोस्तों, ये प्रोडक्ट काफ़ी सारे online stores पर अवेलेबल है। अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो मैं इसकी परचेज़ करने की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। इसकी ओरिजिनल प्राइस तकरीबन 1000 से 1200 रुपये के बीच में होती है, पर आजकल ऑफ़र में अगर आप इसे लेंगे तो आपको ये तकरीबन 600 से 700 रुपये में भी मिल सकता है। दोस्तों, ये प्रोडक्ट इस्तेमाल के दौरान तकरीबन 2 किलो तक का वज़न ले सकता है। दोस्तों, ये ज़रूरी नहीं है कि आप इस प्रोडक्ट को आउटडोर पर ही इस्तेमाल करें, आप घर के भी छोटे मोटे इस्तेमाल के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं। और एक ज़रूरी बात मैं आपको यहाँ बता दूँ कि इस प्रोडक्ट के साथ में butane gas की कैंस नहीं आती है। butane gas की कैंस आपको सेपरेटली ख़रीदने होंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं हमने बॉक्स को खोल लिया है। बॉक्स खोलने पर इसके अंदर एक ब्लैक कलर की पाउच आती है जिसके अंदर हमारा स्टोव है। साथ ही में एक यूज़र मैनुअल आती है जिसमें प्रोडक्ट की सारी टेक्निकल डिटेल्स दी गई है। इसकी यूज़र मैनुअल इंग्लिश लैंग्वेज में आती है। यूज़र मैनुअल के अंदर इसको इस्तेमाल करने का तरीका और इस प्रोडक्ट की जो भी टेक्निकल डिटेल्स है सारी अवेलेबल है। दोस्तों, ये प्रोडक्ट मैंने खुद भी इस्तेमाल किया है और मुझे ये काफ़ी बढ़िया लगा। तो दोस्तों, अब हम इसकी जो पाउच है इसे भी खोल लेंगे। ये जो पाउच है, पाउच के ऊपर एक चेन होती है, बस उस चेन को मैं यहाँ से खोल दूँगा। आप देख सकते हैं पाउच खोलने पर हमारा प्रोडक्ट सामने आ गया है। हम इसे पाउच से बाहर निकाल लेंगे। जैसे कि मैंने बताया, ये बहुत ही लाइट वेट प्रोडक्ट है। इसका जो वज़न है तकरीबन 400 ग्राम का है। ये पूरा का पूरा स्टील और एल्यूमिनियम बॉडी में ही बनाया गया है। आप देख सकते हैं किस तरीके से इसे मैन्युफैक्चरर द्वारा भेजा जाता है।
इसे हाथ में लेने पर बिल्कुल भी एक एक खिलौने जैसा फीलिंग आता है। अब मैं इसके जो इसके जो पैर से, इसके जो लेग है, इसके लेग को मैं ओपन कर दूंगा। इसके जो पैर है वो स्प्रिंग लोडेड होते हैं, जो कि बहुत ही आसानी से खुल जाते हैं। आप देख सकते हैं इसके साइड में एक एक राउंड सा स्टील पार्ट दिख रहा है, जिसके अंदर butane gas के सिलेंडर्स लगाने होते हैं। इसके जो टॉप के ऊपर जो चार चीज़ें हैं जिसे मैं टर्न कर रहा हूँ, उसी के ऊपर आपका वेसल बैठने वाला है। आपकी जो पतीली है आपको उसके ऊपर रखना है। जैसे कि मैंने बताया, आप दो किलो तक की बर्तन इसके ऊपर रख सकते हैं। मतलब आपने जो बर्तन के अंदर चीज़ें रखी है गर्म करने के लिए, बर्तन के साथ में उसका जो वज़न है तकरीबन दो किलो के अंदर होना चाहिए। इसके ऊपर एक आप देख सकते हैं ऑरेंज कलर की नॉब दी गई है। इस नॉब को यूज़ करके आप इसकी जो फ्लेम है उसे लो या हाई पर कर सकते हैं। दोस्तों, इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने के दौरान आपको माचिस या फिर लाइटर ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसके अंदर इनबिल्ट लाइटर ऑलरेडी आता है। दोस्तों, इस प्रोडक्ट को हाथ में लेने पर एक बढ़िया सा फील आता है, क्योंकि ये फुल एल्यूमिनियम और स्टील बॉडी में बनाया गया है, उस वजह से काफ़ी मेटालिक लुक इसका लगता है। और क्योंकि ये लाइट वेट है, आप इसे इजीली कैरी कर सकते हैं। दोस्तों, ये जो प्रोडक्ट है ये बस एक ही कलर में अवेलेबल है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसमें इस्तेमाल करने वाली जो butane gas है उसका सिलेंडर भी आपको दिखा देते हैं। दोस्तों, इस प्रोडक्ट के साथ इस्तेमाल होने वाली butane gas की जो कैंस होती है वो आप कहीं भी लोकल हार्डवेयर शॉप से ख़रीद सकते हैं और online stores पर भी अवेलेबल है। इसकी जो प्राइस है तकरीबन 400 से 600 रुपये के बीच में होती है। दोस्तों, इस कैन के अंदर जो butane gas होती है वो हाईली इन्फ्लेमेबल होती है। इसका मतलब है कि वो बहुत ही इजीली आग पकड़ सकती है। तो आपको इसके इस्तेमाल के दौरान बहुत ही सतर्क रहना है ताकि कुछ एक्सीडेंट ना हो जाए। दोस्तों, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस कैन को तभी बाहर निकालें जब आपको आपको स्टव को यूज़ करना है, नहीं तो आप इसे किसी ऐसी जगह पर रख दें जहां पर इसे छोटे बच्चे ना छू पाए। तो दोस्तों, अब मैं क्विकली आपको इस प्रोडक्ट का डेमोन्स्ट्रेशन भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारा ये वीडियो पूरा होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़रूर लाइक करिएगा। अगर आपको किसी तरीके की क्वेरीज हो, क्वेश्चंस हो या डाउट्स हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलिएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको आंसर करने की। और दोस्तों, हमारे चैनल को भी ज़रूर से ज़रूर Subscribe कर दीजिएगा। मैं इसी तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और यूनिक प्रोडक्ट्स आपके लिए लाता रहूँगा। तो दोस्तों, जल्द ही मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में और एक बढ़िया से प्रोडक्ट के साथ। Thanks for watching.